और आसमान से इस समय बरस रही है आग। अप्रैल माह में मौसम का मिजाज लगातार बदलता जा रहा है। प्रचंड गर्मी पड़ने के बाद पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ में मौसम में ठंडक देखने को मिली है। यहाँ दो दिनों के लिए येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। वहीं बदलते मौसम को लेकर पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ के मौसम विभाग के निर्देशक मनमोहन सिंह से खास बातचीत की गई है। उन्होंने क्या कुछ कहा है वो जरा सुनिए।
मौसम का मिजाज लगातार बदलता ही जा रहा है। इस वक्त मेरे साथ पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के मौसम विभाग के निदेशक मनमोहन सिंह जी हैं। सर, जिस तरीके से हमने देखा, एक दो दिन पहले ही जो गर्मी थी अपने पूरे पीक पे थी, यहाँ पर 40 डिग्री तक टेम्परेचर पहुँच गया था। अब दोबारा से मौसम में ठंडक हुई है। आने वाले समय में किस तरीके का मौसम रहने वाला?
हाँ, जैसे कि जो पिछले दिनों में मतलब तेरह अपने जो अप्रैल से लेकर पंद्रह सोलह अप्रैल तक जो टेम्परेचर वो काफ़ी ज़्यादा थे पंजाब में, हरियाणा में, कुछ एक जगह हीट वेव कंडीशन भी प्रवेल हो गई थी। उसके बाद फिर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस अप्रोच की सतारह की नाइट से जो है पंजाब में हल्की बारिश स्टार्ट हो गई, जिससे टेम्परेचर जो है वो काफ़ी टेम्परेचर में काफ़ी कमी दर्ज की गई। तो अभी जो है टेम्परेचर देखें तो वो काफ़ी कम चल रहे हैं, पैंतीस से छत्तीस डिग्री जो है वो मोस्ट प्लेसेस पे टेम्परेचर चल रहे हैं, जो कि पहले चालीस डिग्री के ऊपर थे। तो अभी जो डब्ल्यूडी का इफेक्ट है वो काफ़ी कम हो गया है। आज और कल भी रहेगा। आज और कल के लिए भी हमने वार्निंग इशू की हुई है, जिसमें येलो कलर की वार्निंग है, थंडर एक्टिविटी हो सकती है, आज भी तेज़ हवाएं चलने की प्रोबेबिलिटी है। हरियाणा में देखिए तो हरियाणा के जो नॉर्दर्न पार्ट्स हैं वहीं बारिश के ज़्यादा चांसेस हैं, जिसमें डिस्ट्रिक्ट पंचकुला जहाँ अपने अम्बाला हो गया और साथ में जो जगाधरी यमुनानगर का इलाका है वहाँ पे जो है वो बारिश हो सकती है। अदरवाइज़ बाकी जो सेंट्रल और साउथ हरियाणा है उसमें वेदर ड्राई रहेगा। तो पंजाब में भी इसी तरीके से जो नॉर्दर्न पंजाब के इलाके हैं, जिसमें डिस्ट्रिक्ट पठानकोट आता है और साथ में अमृतसर, होशियारपुर डिस्ट्रिक्ट का इलाका है, वहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी रहेगी। और इधर ही जो चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ में भी प्रोबेबिलिटी जो है वो हो सकती है बारिश की, क्योंकि अभी जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है वो ज़्यादातर ईस्ट साइड को मूव कर रही है, तो ईस्टर्न पार्ट्स हैं उसमें ही ज़्यादा जो प्रोबेबिलिटी है। तो आने वाले जो दो दिन में टेम्परेचर जहाँ हीट वेव कंडीशन नहीं रहेंगी, लेकिन उसके बाद तीन चार दिन के बाद मतलब पच्चीस छब्बीस के बाद जो है वो टेम्परेचर दोबारा से चालीस डिग्री ऊपर जो है वो पार कर सकते हैं।
क्योंकि सर हमने देखा है अमूमन मई और जून में गर्मी अपनी पीक पर रहती है, तो इस बार भी क्या ये मान के चले किस तरीके का पूर्वानुमान है कि जो गर्मी है इस बार भी पीक पे रहेगी या कोई रिकॉर्ड भी तोड़ सकती?
तो अभी भी जो आ, अपने बारिश वो मतलब बारिश तो अभी जैसे चल ही रही है, लेकिन जो मई और जून का महीना होता है इसमें ज़्यादा टेम्परेचर रहते हैं। तो अभी फोरकास्ट भी की हुई है आईएमडी की तरफ से कि जो मई और जो जून का महीना होगा इसमें हीट वेव कंडीशन जो है वो उसकी फ्रीक्वेंसी नॉर्मल या नॉर्मल से ज़्यादा रह सकती है। और अप्रैल की जैसे फोरकास्ट की थी कि जो इसमें ज़्यादा गर्मी नहीं पड़ेगी, तो उसी तरीके से जो है वो एक दो दिन ही ज़्यादा गर्मी रही, लेकिन ज़्यादातर दिन जो है वो टेम्परेचर वो नॉर्मल से कम रहे। तो अभी आने वाले जो दिन होंगे इसमें अप्रैल के जो लास्ट वीक होगा इसमें टेम्परेचर जो है वो दोबारा से राइज कर सकते हैं।
क्योंकि सर मौसम का कुछ पता नहीं चल पा रहा है, कभी गर्मी हो रही है कभी सर्दी, और आप लोगों की तरफ से एक रिपोर्ट भी तैयार की जाती है जिसमें खासतौर से हिदायत दी जाती है कि जो सावधानी है वो किस तरीके से बरतें, तो इस बार किस तरीके की सावधानी बरतने की हिदायत लोगों को दी गई?
अभी जैसे भी हमारे एडवर्स वेदर कंडीशंस रहती हैं, जहाँ बारिश तेज़ आनी है या तेज़ हवाएं चलनी है, तो उसमें जो एडवाइजरी भी इशू की जाती है। जैसे ही टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ते हैं तो उसके लिए भी हमारी जो एडवाइजरी साथ रहती है। तो ये जनरल एडवाइजरी जिसमें रहती है कि जो टेम्परेचर है वो ज़्यादातर साढ़े बारह के बाद जो तीन बजे तक, साढ़े तीन बजे तक जो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहते हैं, उस टाइम जो आउटडोर एक्टिविटीज़ कम रहें, जहाँ फार्मर्स भी जो बाहर काम खेतों में काम करते हैं वो भी अपना सर ढक के रखें और साफ पानी पीते रहें। तो इस तरीके की जो है वो हमारी एडवाइजरी रहती है। डार्क कलर के जो है वो क्लोथ्स ना पहने, लाइट कॉटन के जो है वो कपड़े पहन सकते हैं। तो इस तरीके की जो हमारी एडवाइजरी जो है वो रहती है।
धन्यवाद सर। मनमोहन सिंह punjab, हरियाणा और चंडीगढ़ के मौसम विभाग के निदेशक हैं, जिन्हें जिनकी तरफ से ये जानकारी दी गई है कि किस तरीके का मौसम आने वाले दिनों में रहेगा। अगर दो दिनों की बात करें तो इन दो दिनों में येलो अलर्ट punjab, हरियाणा और चंडीगढ़ में जारी किया गया है। मौसम ठंडा रहेगा, लेकिन उसके बाद मौसम अपनी पीक पे रहने वाला है। कैमरामैन गणेश के साथ Network10 के लिए चंडीगढ़ से ईशा ठाकुर।